वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। सर्वप्रथम समस्त देशवासियों को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणपति बप्पा आपके जीवन में सुख समृद्धि लेकर आए। साथ ही हम गणपति महाराज को, गणेश भगवान को बुद्धि के दाता भी माना, मानते हैं। तो दोस्तों, इसी को देखते हुए मैं आज आपके सामने कृषि क्षेत्र में आई हुई व सामान्य छात्रों के लिए आई हुई वैकेंसीज के बारे में बात करने वाला हूं। तो दोस्तों, किसान कल्याण तथा कृषि विकास विभाग जो है, इसका जो प्रोजेक्ट चलता है ATMA, उसके अंतर्गत कुछ वैकेंसीज आई है। तो जो भी छात्र कृषि की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आईबीपीएस एएफओ की तैयारी कर रहे हैं या उन्होंने आरएयू एसएडयू की तैयारी की थी या अभी आरएचयू की परीक्षा आने वाली उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो उन छात्रों के लिए एक अच्छी बात है कि उनके लिए नौकरी का एक और ऑप्शन सामने आया है। तो ATMA के अंतर्गत block technology manager, assistant technology manager, इसके अलावा अकाउंटेंट और कंप्यूटर ऑपरेटर के पद आए हैं। तो दोस्तों, इन पदों के बारे में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके लगने वाले हैं, किस प्रकार से ये परीक्षा होने वाली है, इसके बारे में मैं संपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं। वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहें। तो दोस्तों, किसान कल्याण तथा कृषि विकास विभाग मंत्रालय ने ये पद निकाले हैं। इसमें ब्लॉक टेक्नोलॉजी मैनेजर के एक सौ चौवन पद हैं, असिस्टेंट टेक्नोलॉजी मैनेजर के छह सौ इक्यावन पद हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर के बाईस पद हैं और लेखापाल सहलिपिक के सत्रह पद हैं। अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर पदों का उन्होंने वितरण किया हुआ है। तो आप अपनी कैटेगरी के अनुसार पदों की संख्या देख सकते हैं। हम कहेंगे कि काफी अच्छे पद निकाले गए हैं और आप लोग तैयारी कर ही रहे हैं, इसलिए ये पद आपको आसानी से प्राप्त हो सकते हैं। अलग-अलग हम लोग वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, किस तरह से इसमें हमारे को आवेदन करना है, शैक्षणिक अर्हता क्या है और वेतनमान क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ बात कर रहे हैं कि रिक्त पदों की पूर्ति के लिए ऑनलाइन चयन प्रक्रिया के निर्देश और शर्तों की मैं बात कर रहा हूं। तो ये हम एक एक से देखने वाले हैं। सबसे पहले BTM के लिए बात करते हैं तो वेतन इसका रहेगा तीस हजार रुपए। न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता की अगर हम लोग बात करें तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद से मान्यता प्राप्त जो विश्वविद्यालय है, इससे कृषि में, उद्यानिकी में या कृषि अभियांत्रिकी में हमारे को डिग्री चाहिए। डिग्री स्नातकोत्तर होना चाहिए, मतलब पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए। इसके अलावा कंप्यूटर दक्षता इसमें जरूरी है, कंप्यूटर का आपको नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ ही साथ यहां पर दो वर्ष का आपसे फील्ड का एक्सपीरियंस मांगा गया है। आपने कृषि क्षेत्र में अगर कहीं कार्य किया है तो उसका अनुभव आपको बताना है। और ये अनुभव कौन सा होगा? शासकीय एवं मध्य प्रदेश शासन या भारत सरकार द्वारा प्रवर्तित अर्धशासकीय जो संस्था होती है, यहां पर आपका अनुभव होना चाहिए।
साथ में मेरिट सूची कैसे बनाई जाएगी, तो ऑनलाइन परीक्षा के 90 अंक तथा आपके जो एक्सपीरियंस है उसके अधिकतम 10 अंक आपको दिए जाएंगे, मतलब टोटल 100 अंकों में से मेरिट सूची बनाई जाएगी। तो ये BTM के बारे में हमने बात की। इसके बाद हम लोग आगे चलें तो असिस्टेंट टेक्नोलॉजी मैनेजर मतलब ATM की बात करते हैं, तो वेतनमान यहाँ पर है पच्चीस हजार रुपए प्रति माह। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता अगर देखें तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान से मान्यता प्राप्त हम लोग बात करते हैं जो विश्वविद्यालय है, जैसे कि कृषि में, उद्यानिकी में या कृषि अभियांत्रिकी में 4 वर्षीय स्नातक उपाधि होनी चाहिए। 4 वर्षीय उपाधि ध्यान रखना है, ये होनी चाहिए। यहां पर ऑनलाइन परीक्षा के 100 अंकों में से मेरिट सूची तैयार की जाएगी। इसके बाद तीसरा पद हम लोग देखें कंप्यूटर ऑपरेटर का है, वेतनमान है सोलह हजार रुपए प्रति माह। शैक्षणिक अगर हम लोग अर्हताओं की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में स्नातक की उपाधि चाहिए, साथ में डीसीए या पीजीडीसीए के साथ ही सीपीसीटी अथवा बीसीए या एमसीए के साथ सीपीसीटी प्रमाण पत्र अगर आपके पास है तो आप इसमें योग्य माने जाएंगे। मेरिट सूची का निर्धारण ऑनलाइन परीक्षा के 100 अंकों के आधार पर किया जाएगा। चौथा पद यहां पर है लेखापाल सहलिपिक, इसका वेतनमान है बाईस हजार पांच सौ रुपए। न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता की बात करें तो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से टेली सॉफ्टवेयर के साथ बीकॉम की उपाधि चाहिए, बीकॉम डिग्री चाहिए। साथ ही लेखा प्रबंधन संबंधी कार्य का 3 वर्ष का अनुभव होना चाहिए। और यहां पर भी हम देखते हैं कि 100 अंकों में से मेरिट सूची तैयार की जाएगी। तो दोस्तों ये चारों पद हमने देखे, चारों पद का वेतनमान क्या है वो हमने देखा। वेतनमान के साथ साथ हमने यहाँ पर बात की है कि हमारे पास शैक्षणिक अर्हता या कौन सी डिग्री, कितना अनुभव चाहिए उसकी बात की। दोस्तों अब चयन की अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या होगा, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के आधार पर ऑनलाइन चयन परीक्षा आयोजित की जाएगी। ऑनलाइन परीक्षा रहेगी और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, उसमें से हमारे को यहाँ पर देखना है। फिर हम लोग देखते हैं कि परीक्षा के जो केंद्र है वो 7 जगह पर रहने वाले हैं, भोपाल, जबलपुर, इंदौर, ग्वालियर, सतना, सागर और उज्जैन। इन सभी स्थानों पर चयन परीक्षा आयोजित की जाएगी। तो आप जिस क्षेत्र के हैं आप वहां से फॉर्म भर सकते हैं, सेंटर का चुनाव कर सकते हैं। फिर हम लोग बात करते हैं कि ये राज्य स्तर की परीक्षाएं हैं, इसलिए यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं कि आरक्षण जो रोस्टर है इसका संधारण राज्य सरकार पर ये जो किसान कल्याण विभाग है, है ना, तथा कृषि विकास है, इसके द्वारा किया जाएगा। ये जो ऑनलाइन आवेदन पत्रों की हम लोग बात कर रहे हैं ये एमपी ऑनलाइन के माध्यम से भरे जाएंगे, जिसकी वेबसाइट रहेगी W W W dot M P online dot G O V dot in. इसके माध्यम से आपके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं कि अगर हमें BTM भी देना है, ATM का फॉर्म भरना है तो क्या करना होगा? तो एक से अधिक पद के लिए आप आवेदन कर सकते हैं और ये आवेदन वही एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट पर भरे जाएंगे, लेकिन आपको इन परीक्षाओं के लिए पृथक पृथक आवेदन भरना पड़ेंगे। अलग अलग आपको आवेदन यहां पर करना होगा और हर आवेदन के लिए जो फीस रहेगी वो है आठ सौ पचास रुपए। ये फीस आपको एमपी ऑनलाइन के कियोस्क के माध्यम से या आप अपने debit credit card online banking के माध्यम से भर सकते हैं। दोस्तों, ब्लॉक टेक्नोलॉजी मैनेजर एवं असिस्टेंट टेक्नोलॉजी मैनेजर के पद के लिए पृथक पृथक परीक्षा जो है वो आयोजित होगी और मेरिट सूची भी पृथक पृथक बनेगी। दोनों परीक्षाएं अलग अलग देना है और दोनों की मेरिट सूची भी अलग से बनाई जाएगी। अब अगर हम यहाँ आरक्षण की बात करें तो गवर्नमेंट का जो आरक्षण है उसके हिसाब से यहाँ काम चलने वाला है। जैसे अनुसूचित जनजाति के लिए बीस प्रतिशत, अनुसूचित जाति के लिए सोलह प्रतिशत, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सत्ताईस प्रतिशत यहाँ आरक्षण रखा गया है, माना गया है। आर्थिक रूप से कमजोर के लिए दस प्रतिशत, जो ईडब्ल्यूएस होता है उनकी बात हो रही है। महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत पदों पर आरक्षण होगा। तो ये आरक्षण जो पूरा है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो वितरण है उसके हिसाब से रहेगा। इसके अलावा दोस्तों कौन कौन से प्रमाण पत्र यहाँ बहुत आवश्यक हैं उनकी बात करते हैं। तो एक हमारे को मूल निवासी का प्रमाण पत्र देना होगा, यही लोग पात्र होंगे। दूसरा, आयु सीमा हमारे को देखना है, क्या हम इस एज में आ रहे हैं कि फॉर्म भर सकें। तो आपको बता दूं कि खुली प्रतियोगिता के लिए जो फॉर्म भरे जा रहे हैं इसकी जो उम्र की सीमा होनी चाहिए वो है अठारह से चालीस वर्ष। लेकिन अगर हम आरक्षित सूची में आते हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग या किसी शासकीय मंडल आदि में हम कार्यरत हैं या हम सैनिक में आते हैं या निःशक्त जन हैं या महिलाएं हैं, तो इनके लिए ये जो उम्र है अठारह सौ चालीस, अठारह से चालीस वाली उम्र में आपको पांच वर्ष की छूट दी जाएगी। मतलब आप पांच वर्ष की छूट इसमें पाएंगे, मतलब पैंतालीस वर्ष की उम्र तक भी आप ये जो पद हैं इनके लिए आप योग्य माने जाएंगे। आयु की पुष्टि के लिए आपको हायर सेकेंडरी स्कूल के प्रमाण पत्र में जो डेट ऑफ बर्थ लिखी है उसी को मान्य किया जाएगा, उसी को माना जाएगा और कोई प्रमाण पत्र यहां पर मान्य नहीं है। और ये जो आपकी उम्र है ये एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक देखी जाएगी, है ना। दो हज़ार बाईस, एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक आपकी क्या उम्र है उसके हिसाब से आपकी उम्र को कैलकुलेट किया जाएगा। इसके अलावा यहां पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण हम लोग बात करते हैं विवाह संबंधी बात। तो ये वाला जो पॉइंट इसमें आप देख सकते हैं, एक से अधिक विवाह, हाँ, इसमें हमारे को ध्यान रखना है, एक से अधिक जीवित पत्नी अगर है तो उन लोगों को दिक्कत है। दूसरा, यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं जीवित बच्चों की संख्या, तो संख्या दो से अधिक अगर हो गई है, कब? छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक के पश्चात उम्मीदवार अगर उनके बच्चों की संख्या दो से अधिक हो गई है तो वो चयन के लिए पात्र नहीं होंगे।
परंतु एक केस ऐसा है जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं कि कोई उम्मीदवार है जिसकी पहले से एक जीवित संतान है तथा 26 जनवरी 2001 के पश्चात आगामी प्रसव में दो या अधिक संतान का जन्म होता है। मतलब एक पहले से आपकी संतान है और 26 जनवरी 2001 के बाद यदि दो जुड़वा बच्चे हो गए हैं तो उनको यहां पर योग्य माना जाएगा। अब आपके सिलेक्शन के बाद कौन-कौन से प्रमाण पत्र आपको दिखाने होंगे उसकी चेकलिस्ट में आपको बता रहा हूं। हाई स्कूल सर्टिफिकेट परीक्षा, सर्टिफिकेट परीक्षा टेन प्लस टू की अंक सूची, हायर सेकेंडरी स्कूल की अंक सूची, फिर अनिवार्य एवं वांछित योग्यता के प्रमाण पत्र ये आपको देना होगा, अनुभव प्रमाण पत्र देना होगा, मूल निवासी प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र, मेडिकल बोर्ड से जारी दिव्यांगजन प्रमाण पत्र, विवाह का प्रमाण पत्र, जीवित संतानों का प्रमाण पत्र, पूर्व सैनिक का प्रमाण पत्र या कोई अन्य प्रमाण पत्र अगर आपका है तो वो दिखाना होगा। अब इसमें क्या है, आपको अपनी कैटेगरी के हिसाब से, अपनी योग्यता के हिसाब से प्रमाण पत्र दिखाने होंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से ये महत्वपूर्ण आपको जानकारी मैंने दी है वैकेंसी से लेकर। जब इसकी एग्जाम डेट आएगी, फॉर्म कब भरे जाएंगे, कैसे फॉर्म भरे जाएंगे, इसकी डेट आते ही मैं आपके लिए और पूरी संपूर्ण जानकारी का एक वीडियो लेकर आऊंगा। दोस्तों एग्रीकल्चर के छात्रों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये, क्योंकि आप ऑलरेडी तैयारी कर ही रहे हो और इसमें एग्रीकल्चर के ही क्वेश्चंस आने वाले हैं और जो विषय आपका पहले से ही तैयार है, तो ये परीक्षा में आप शामिल होंगे और अपनी तैयारी जारी रखेंगे। तैयारी के लिए आप MGCI में भी संपर्क कर सकते हैं। MGCI के नंबर और ऑफिस का एड्रेस आप सभी लोग जानते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।